बीदे कुछी समय से जब से लॉकडाउन हुआ था उसके बाद में भारत में बहुत सारे लोगों ने चाइना के बने प्रोड़क का भःसकार किया अब साथ ही साथ में भारत को इस बात का भी डर था कहीं चाइना सेमी कंडक्टर को लेके बड़ा प्लांट ना बना ले वरना भारत को भी चाइना से वो चीज को लेके इंपोर्ट करने की जुरूत पड़ेगी लेकिन अब भारत सरकार ने एक नए सेमी कंड़क्टर हब बनानी की घोशना की है जिसमें रतन टाटा जी की कमपनी टाटा गुरूप ने ये प्लान किया है कि अगला सेमी कंड़क्टर का प्लान वो भारत में बनाने जा रहे है जिसमें 90,000 करोड रुपे से जादा का इंवेस्टमेंट आ चुका है जमीन में काम सुरू हो गया है अब इस वीडियो पे चर्चा करते हैं आकिर भारत सरकार टाटा के साथ मिलके सेमी कंड़क्टर हब कहां बनाने जा रहे है जैसा कि आप लोग जानते हैं माणनी नरेंदर मोधी जी का सबसे बड़ा और ड्रीम प्रोजक्ट धौलेरा स्मार्ट सिटी है जो कि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस बे का सबसे बड़ा बिजनस हब बन रहा है उसी का फाइदा टाटा गूर्प ने उठाया और भारत सरकार ने टाटा गूर्प के सांद मिलके ये प्लानिंग की है कि अब हम सेमी कंड़क्टर का प्रोड़क्टन भारत में करेंगे और वो भी दौलेरा में ही करने वाले हैं तो जो लोग Dolyra Smart City के बारे में दिन राज चर्चा करते हैं, जो Dolyra के बारे में बात करते हैं, ऐसे investor का आने वाले समय में, बहुत ही बड़ा profit आने वाला है, और इसके साथ में एक बहुत बड़ी खुसकबरी ये आने वाली है, जिसके बज़े से और चाहिना कही नगही नार ग्रुप के सेमी कंड़क्टर प्लान की रिए शुरुवात करने वाले हैं तो ये ख़बर सुनकर आपको कैसा लगा आप जरूर बदाए और आप चाइना के लोगों को क्या कहना चाहते हैं कि अगला सेमी कंड़क्टर भारत बन सकता है या भारत में इस तरह कि सेमी कंड़क् करेंगे अगर आप दोलेरा स्मार्ट सिटी में प्रॉपटी के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं दोलेरा स्मार्ट सिटी के मास्टर प्लान को जानना चाहते हैं और समझना चाहते हैं कि एक आम निवेसक दोलेरा स्मार्ट सिटी में भी इन्वेस्टमेंट करके बड़ा के साथ रिस्तिधारों के साथ वेजिये क्योंकि कही न कहीं त्यद्ध के लिए प्यारे भारत देश के लिए ये गर्व की बात है कि जहां दुनिया भर में जिस चीज की डिमांड बढ़ रही है उस चीज जो को बनाने के लिए हम एक सेमी कंड़क्टर हब सीधा का सीधा हम बिजनिस हब बनाने जा रहे हैं